आज के वीडियो में जानेंगे surgical cautery machine के बारे में। तो ये जो आपको वीडियो में दिख रही है ये है surgical cautery machine, जिसे diathermy मशीन भी बोलते हैं। और इसका यूज सर्जन जो केस करते हैं तो उसमें करते हैं, जिससे क्या है मरीज का कम से कम ब्लड लॉस हो। तो चलो देखते हैं आज के वीडियो में cautery machine को कैसे ये काम करती है और क्या इसका यूज है। तो सबसे पहले हम पावर बोर्ड से लाइट चालू करेंगे। इसके बाद में जो ये ऑन ऑफ का बटन दे रखा है उसको ऑन करेंगे। ये सल्या विस्टा की cautery machine है। ये डिस्प्ले पे इस प्रकार से आएगा और इसको जो रिकॉल का जो बटन है उसको प्रेस करेंगे तो ये वर्क करने लग जाएगी। और इस ये जो नंबर दे रखे हैं ये इसकी cut coagulation की नंबरिंग है। इसको अगर हमें ज़्यादा चाहिए पावर तो उसको बढ़ा देंगे, कम चाहिए तो उसको घटा देंगे। इस प्रकार से ये प्रेस करेंगे तो ये कम होता जाएगा। बढ़ाने के लिए ऊपर का बटन प्रेस करेंगे ये बढ़ जाएगा। ये बैक बटन है, वापस आ जाएंगे। मेन मेन्यू है, ये रिकॉल बटन दबाया इसमें और इस प्रकार से इसके पैरामीटर को सेट कर लेंगे। अब ये किस प्रकार से काम करेगी और उसको देखते हैं। इसके अंदर हम दो प्रकार के कोड यूज कर सकते हैं, एक तो है बाइपोलर और एक है मोनोपोलर या यूनिपोलर। तो सबसे पहले हम देखेंगे बाइपोलर कोड को। इसमें ये दो प्रकार के फुट पेडल होते हैं। ये मोनोपोलर के लिए रहेगा तो इसमें ये दो फुट पेडल है, एक तो ये येलो कलर का है, एक ब्लू कलर का दे रखा है। जो येलो कलर का है वो रहेगा cut के लिए और जो ब्लू कलर का है वो coagulation के लिए रहेगा। और ये वाला फुट पेडल है ये coagulation के लिए रहेगा और ये बाइपोलर cautery में यूज करते हैं। एक अर्थ प्लेट रहेगी जिसको कि पेशेंट के नीचे बॉडी पार्ट में लगा देंगे। सबसे जो मेन इसको लगाने का जो पार्ट होता है वो है थाई के नीचे लगाएंगे इसको, जिससे कि मशीन को अर्थ मिल सके। मोनोपोलर लीड को लगा के देखेंगे। ये मोनोपोलर cauterylead है, इसको cautery पेंसिल भी बोलते हैं। इसमें दो प्रकार के बटन होते हैं, येलो कलर का और ब्लू कलर का। जो येलो कलर का है वो cut में काम आता है और जो ब्लू कलर का है वो coagulation में काम आता है। इसके द्वारा हम टिश्यू को, फेसिया को आदि को cut कर सकते हैं। और coagulation के द्वारा हम जो ब्लड वेसल्स है उसको कोगुलेट करके जो ब्लड लॉस होता है उसको कम कर सकते हैं।
और ये प्लेट है, और प्लेट पे हमने ये साबुन रख रखी है, इसको हम पेशेंट मान के चलेंगे। तो इसमें ये cut का बटन प्रेस करके देखेंगे कि किस प्रकार काम करती है। ये coagulation का है। जो मोनोपोलर लीड होती है उसके लिए हमें जो अर्थ प्लेट है उसका यूज करना पड़ता है, और जो बाइपोलर रहती है उसमें प्लेट की ज़रूरत नहीं पड़ती। और बाइपोलर का बेनिफिट ये रहता है कि जो करंट है वो सिर्फ लोकल जगह पे रहेगा, जहाँ हम यूज कर रहे हैं वहीं पर ही रहेगा। जबकि जो मोनोपोलर यूज करते हैं तो जो करंट है वो पूरे बॉडी में फैलता है। अब हम बाइपोलर cautery का यूज करके देखेंगे। यहाँ पे हमने मोनोपोलर cautery lead लगाई थी और बाइपोलर के लिए इस जगह पे लगाएंगे। बाइपोलर cautery lead को यूज करने के लिए हमें इस ब्लू फुट पेडल की ज़रूरत पड़ेगी और इसमें जो प्लेट है अर्थ प्लेट उसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये हमारे पास बाइपोलर cautery lead है जिसको प्रॉन्ज भी बोलते हैं, और इसमें इसके द्वारा पेशेंट में coagulation में इसका यूज करते हैं। और इसमें फुट पेडल जो ब्लू वाला है इसको प्रेस करके इसका यूज करेंगे और इसमें जो प्लेट है उसका यूज नहीं करेंगे। और जिससे क्या होगा, जो करंट है वो सिर्फ जहाँ यूज करेंगे उसी जगह पे रहेगा, बॉडी में पूरी जगह नहीं फैलेगा। और दूसरा इसका बेनिफिट ये रहता है कि जो करंट है वो लेटरली नहीं फैलता, सिर्फ जहाँ यूज कर रहे हैं वहीं फैलता है। जिससे क्या है कि जो नारो रहती है और जो टिश्यू रहते हैं लेटरली साइड के वो डैमेज नहीं होते। तो इसका यूज करके देखते हैं। ये बाइपोलर cautery lead का यूज करके देख रहे हैं जिसको प्रॉन्ज भी बोलते हैं। और इसके लिए हमें ये ब्लू वाला coagulation का जो फुट पेडल है उसका यूज करना पड़ेगा और प्लेट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये मान के चल रहे हैं हम टिश्यू है, तो ये बाइपोलर का हम यूज कर रहे हैं। ये देखो ये काम कर रही है, coagulation कर रही है और इसमें हमें प्लेट की ज़रूरत नहीं पड़ी। जो cautery machine है इसका तीसरा यूज है लेप्रोस्कोपी में। तो ये लेप्रोस्कोपिक इंस्ट्रूमेंट दे रखा है, तो इसमें जो cauterylead है उसको लगा के और इसका यूज कर सकते हैं। तो इसका जो पोर्ट है वो हम मोनोपोलर वाली पोर्ट में इसकी जो लीड है उसको लगाएंगे और इसको अब यूज करके देखते हैं। और इसके लिए हमें फुट पेडल की ज़रूरत पड़ेगी और जो प्लेट है वो भी हमें पेशेंट के लिए लगानी पड़ेगी। लेप्रोस्कोपी में भी इसके द्वारा हम coagulation और cut कर सकते हैं। तो ये देखिए, ये हो गया cut और ये coagulation.
इस प्रकार हमने देखा कि surgical cautery machine है, जिसको हम diathermy मशीन भी बोलते हैं, तो इसका हम तीन प्रकार से यूज कर सकते हैं। इसमें दो लीड होती है, एक तो जो मोनोपोलर है वो और दूसरी बाइपोलर मोड पे काम करती है, और तीसरा इसका यूज लेप्रोस्कोपिक सर्जरी में कर सकते हैं।